हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, नमस्कार, वेलकम टू our channel. आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, NEET 2023 के अंदर 16 न्यू गवर्नमेंट मेडिकल ऐड हुए हैं दोस्तों, उनके बारे में आपको बताएंगे कि किस स्टेट में सबसे ज़्यादा सीटें आपकी इंक्रीज हुई है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इन 16 न्यू मेडिकल कॉलेज की। तो सबसे पहला है दोस्तों GMC government medical college Vizianagaram, Andhra Pradesh के अंदर है दोस्तों, और 150 सीटें यहाँ पर अलॉट की गई हैं। इसके बाद है दोस्तों कोकराझार मेडिकल कॉलेज असम के अंदर है, और टोटल सीट्स की मैं बात करूं दोस्तों तो यहाँ पर जो है 100 सीट्स हैं। इसके बाद बात है नागांव मेडिकल कॉलेज, ये भी असम के अंदर है दोस्तों, यहाँ पर भी 100 सीटें अलॉट की गई है। इसके बाद मैं बात करता हूं दोस्तों नंबर चार government medical college Handwara Jammu and Kashmir के अंदर है दोस्तों ये, और यहाँ पर भी 100 सीटें अलॉट हुई है। Government medical college Udhampur Jammu and Kashmir 100 सीटें यहाँ पर दोस्तों अलॉट की गई हैं। Government medical college Satna Madhya Pradesh, यहाँ पर भी 150 सीटें जो है अलॉट की गई है। और डॉक्टर राजेंद्रा मेडिकल कॉलेज ये महाराष्ट्र के अंदर है दोस्तों, और 150 सीटें यहाँ पर भी अलॉट की गई है। इसके बाद मैं बात करूँ Nagaland institute of medical science, Nagaland के अंदर ये कॉलेज है कोहिमा के अंदर, और यहाँ पर भी 100 सीट अलॉट की गई है। इसके बाद दोस्तों नंबर नौ जीएमसी भवानी पटना उड़ीसा के अंदर है, 100 सीटें हैं। और उसके बाद दोस्तों जो लास्ट के छः कॉलेज है ये तेलंगाना के अंदर है, और यहाँ पर भी प्रत्येक कॉलेज के अंदर 100 सीटें अलॉट हुई है दोस्तों। यानी कि मैं बात करूँ टोटल तो आपकी 1650 गवर्नमेंट सीटें जो है दोस्तों अब की बार न्यूली ऐड हुई है। इसका मतलब दोस्तों जहाँ जहाँ पर ये सीटें इंक्रीज हुई है वहाँ पर state wise Cutoff जो है काफ़ी कम रहने वाला है। ऑल इंडिया कोटा पर भी कट ऑफ कम ज़रूर रहेगा, लेकिन इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन दोस्तों स्टेट कोटा पर ये जो 1650 सीटें कॉलेज वाइज मैंने बताई है ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालने वाली है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी प्रकार आपकी टोटल गवर्नमेंट सीटें कितनी हैं ऑल ओवर इंडिया के अंदर उनके बारे में बताऊं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा। आपको जो भी जानकारी चाहिए हो, जो भी नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक चाहिए हो दोस्तों, आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। आपको एक एक चीज़ फैक्ट वाइज ऑफिशियली मैं बता दूंगा कि ऑफिशियली डाटा क्या है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।